Hello friends, welcome to my channel YummyfoodwithSaNa। तो जैसे कि Raksha bandhan आने वाला है तो मैंने सोचा आपके साथ एक अच्छी मिठाई की recipe शेयर कर देती हूँ। तो चलिए आज बनाते हैं एक बहुत ही इजी और सिंपल मिठाई, इंस्टेंट मिठाई, जिसका नाम है Milk Peda. तो चलिए देखते हैं Milk Peda kaise banate hai. तो यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है, मैंने अभी गैस ऑन नहीं किया है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी। ये मैंने देसी घी लिया है, एक चम्मच घी हमें इसमें डाल देना है। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे दूध। तो यहाँ मैंने तकरीबन तीन टेबलस्पून दूध का इस्तेमाल किया है। ये नॉर्मल टेम्परेचर पे ही रखा हुआ दूध है, इसे मैंने ना ही गर्म किया है ना ही ये ठंडा दूध है। ये नॉर्मल टेम्परेचर वाला milk ही आपको लेना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप चीनी। तो यहाँ मैंने बारीक पिसी चीनी का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो घर की नॉर्मल चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने घर की चीनी को मिक्सर में डाल के पीस लिया था।
गैस को अब हम करेंगे ऑन, फ्लेम को रखेंगे स्लो पे और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हमें तब तक पका लेना है जब तक हमारी चीनी और हमारा घी अच्छे से पिघल नहीं जाता और ये तीनों चीज़ें अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती। तो ये देखिए हमारा घी और चीनी अच्छे से पिघल गई है। अब हम इसमें डालेंगे हमारा मेन Ingredients. तो यहाँ मैं डाल रही हूँ 1 कप Milk Powder. ये मैंने होल Milk Powder लिया है, आपको भी होल Milk Powder का ही इस्तेमाल करना है, इससे हमारी मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगी। Milk Powder डालने के बाद हमें इसे अच्छे से हिला लेना है, चम्मच से हम इसे मिलाते रहेंगे और जितने भी इसमें लम्स बन रहे हैं इन सारे लम्स को हमें अच्छे से ब्रेक कर देना है। आप स्पैचुला की मदद से ही इन सारे लम्स को ब्रेक करते रहेंगे और एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। याद रखिएगा आपको गैस का फ्लेम एकदम स्लो ही रखना है, ये तमाम काम को आपको स्लो आंच पे ही पूरा करना है। इस मिक्सचर को आपको स्लो फ्लेम पे तब तक पकाते रहना जब तक कि ये अच्छा स्मूथ और थोड़ा गाढ़ा नहीं हो जाता। इसे तकरीबन पाँच मिनट तक लग जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा मिक्सचर अच्छा स्मूथ हो गया है और ये हल्का सा गाढ़ा भी हो गया है, लेकिन ये अभी पूरी तरीके से रेडी नहीं है। हमें इसे और भूनना है, तब तक इसे भूनना है स्लो आंच पे जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता, इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आने लगती और ये पैन को छोड़ने नहीं लगता, तब तक हमें इसे स्लो आंच पे ऐसे मिलाते हुए भूनते रहना है। ये देखिए हमारा मिक्सचर अच्छा गाढ़ा हो गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये पैन को भी हल्का हल्का छोड़ने लगा है। अब इस पॉइंट पे हम इसमें डालेंगे फ्लेवर। आप कोई भी फ्लेवर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें डालने वाली हूँ Kewra essence. तो यहाँ मैंने तकरीबन दो बूंद Kewra essence के इसमें डाल दिए हैं। आप अपने चॉइस के हिसाब से इसमें इलायची Powder का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम करेंगे मिक्स और दो मिनट तक हम इसे पकाएंगे स्लो फ्लेम पे।
तो ये देखिए हमारे पेड़े का मिक्सचर बिल्कुल रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं ये कैसे पैन को छोड़ रहा है। अब इस पॉइंट पे हम गैस को कर देंगे बंद और इसे हल्का सा ठंडा कर लेंगे। तो अगर आपको पता करना है कि आपका ये मिक्सचर बिल्कुल रेडी है या नहीं पेड़ा बनाने के लिए, तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसमें से एक छोटा सा पोर्शन लीजिए और इसे आप अपनी उंगलियों के बीच में ऐसे गोल घुमा के चेक कर लीजिए। अगर इसका एक बॉल बन रहा है, इसका मतलब आपका ये मिक्सचर बिल्कुल रेडी है पेड़ा बनाने के लिए। और अगर आपका ये बॉल नहीं बन रहा है, इसका मतलब इसे आपको और थोड़ी देर भूनना है। ध्यान दीजिएगा, गरम गरम मिक्सचर हाथ में ना उठा लीजिए। तो अब इस मिक्सचर को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। मिक्सचर को आपको हल्का सा ठंडा कर लेना है। ध्यान दीजिएगा, इसे ज़्यादा ठंडा मत कर दीजिएगा, हल्का हल्का ये गर्म ही रहना चाहिए। अब हम अपने हाथों से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ज़रूरत पड़ी तो आप इस पर हल्का हल्का घी लगा के इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो अच्छे से हमने इसे मिला लिया है। चलिए अब इसके बनाते हैं पेड़े। तो पेड़ा बनाने के लिए आप इसमें से एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसे आप अपनी हथेली के बीच में ऐसे गोल घुमाते हुए इसका एक राउंड बॉल बना लेंगे। फिर इसे ऐसे फ्लैट करके इसमें एक उंगली का निशान बना देंगे और इसे एक पेड़े का शेप दे देंगे। ऐसे ही करके हम हमारे तमाम पेड़ों को बना लेंगे और बादाम के स्लाइस से इसे अच्छे से डेकोरेट कर देंगे। ये देखिए हमारे पेड़े बिल्कुल रेडी हैं। चलिए करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए हमारे Instant Milk Peda बिल्कुल रेडी है। बिना किसी मावे और बिना किसी झंझट के ये बहुत ही जल्दी और झटपट बन जाता है। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे पूरा यकीन है आपको रिज़ल्ट अच्छा ही मिलेगा। तो अगर आपको मेरी ये इंस्टेंट पेड़े की recipe अच्छी लगी है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे channel YummyfoodwithSaNa को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. Good bye.